नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम इस वीडियो के माध्यम से वोटर आईडी कार्ड के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। आप किस तरह से नया वोटर आईडी कार्ड बना सकते हो, किस तरह से आप वोटर आईडी कार्ड यदि खो गया है तो डाउनलोड कर सकते हो। साथ में यदि वोटर आईडी कार्ड में आपका किसी प्रकार का नाम मिसमैच है या गलत है तो आप किस तरह से उसमें संशोधन कर सकते हो, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। दोस्तों, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले, जिससे नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। दो माध्यम से कर सकते हैं आप, अपने मोबाइल से और डेस्कटॉप या लैपटॉप से भी कर सकते हो। मोबाइल से आपको वोटर आईडी कार्ड में संशोधन या डाउनलोड या फिर नया वोटर आईडी कार्ड बनवाने के लिए वोटर हेल्प एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है दोस्तों। और यदि आप डेस्कटॉप या लैपटॉप से ये कार्य करते हो तो आपको N V P S national voter portal से लॉगिन करना होगा दोस्तों। उसके बाद आप ये काम आसानी से कर सकते हो। ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में बड़ी ही आसान तरीके से बताई गई है।
साइट साइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है दोस्तों, यहाँ से क्लिक करके आप सीधे होम पेज पर आ सकते हो। यहाँ आपको ये इंटरफेस दिखाई देगा जिनमें फॉर्म नंबर छः, form number six A, form number seven, form number eight, इस तरह से सर्विस में आपको सारी सर्विस दिखाई देंगे। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से फॉर्म डाउनलोड करके न्यू रजिस्ट्रेशन के कर सकते हो, जिसको आपको ऑफलाइन बीएलओ के पास सबमिट करवाना होगा। यदि आप ऑनलाइन करना चाहते हो दोस्तों, ऑनलाइन के लिए अलग से ऑनलाइन फॉर्म नंबर सिक्स आपको फिल करना होगा। सिक्स आपको किस तरह से ऑनलाइन करना है। नया वोटर आईडी कार्ड फिल बनवाने के लिए दोस्तों आपको फॉर्म नंबर सिक्स फिल करना होगा। उसके लिए सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। यदि आप पहले से ही वोटर हेल्प पर रजिस्टर्ड हो तो आपको इसकी ज़रूरत नहीं होगी। यदि नहीं हो तो आप सिंग इन करके और यहाँ आपका आईडी क्रिएट कर सकते हो दोस्तों। आप आईडी किस तरह से क्रिएट करनी है वो सारी जानकारी आपको यहाँ से मिल जाएगी। दोस्तों सबसे पहले आपको mobile number, उसके बाद आपकी मेल और नेक्स्ट ऑप्शन में आपको आपका कैप्चर फिल कर देना है। कैप्चर फिल करने के बाद में आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। बाकी कुछ और डिटेल फिल करने के बाद में दोस्तों इस तरह से आपकी आईडी क्रिएट हो जाएगी। आईडी क्रिएट करने के बाद में दोस्तों आपको फॉर्म नंबर सिक्स पर क्लिक कर देना है। यहाँ से आपके सामने रजिस्ट्रेशन पेज खुलेगा जिसमें आप न्यू वोटर आईडी के लिए अप्लाई कर सकते हो, जिसमें आपको सबसे पहले ये डिटेल फिल करनी होगी। स्टेट सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद आपकी असेंबली सेलेक्ट करनी है। दोस्तों इस तरह से आपकी पर्सनल डिटेल पूछी जाएगी आपसे, आपसे आपके रिलेटिव जो डिटेल है वो पूछी जाएगी, कॉन्टैक्ट डिटेल पूछी जाएगी, आधार से संबंधित जानकारी आपसे पूछी जाएगी, आपका जेंडर पूछा जाएगा, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपकी पर्सनल एड्रेस जो प्रेजेंट एड्रेस डिटेल है वो पूछी जाएगी, आपका परमानेंट एड्रेस पूछा जाएगा आपका डिसेबिलिटी डिटेल पूछी जाएगी, यदि आप डिसेबल है तो फैमिली मेम्बर डिटेल आपसे पूछी जाएगी दोस्तों। ये सारी डिटेल आपको फिल कर लेनी है। नेक्स्ट ऑप्शन आपसे डिक्लेरेशन पूछा जाएगा। चेक बॉक्स पर क्लिक करने के बाद में आपको फॉर्म को प्रीव्यू कर लेना है। प्रीव्यू से मतलब आपको देख लेना है कि आपके द्वारा दी गई सारी जानकारी ऑथेंटिक है, आपके अकॉर्डिंग है, तो आपको ये सबमिट दे देना है। सबमिट देने के बाद में दोस्तों ये फॉर्म आपके बीएलओ के पास चला जाता है। वहाँ से वेरीफाई होने के बाद में आपका voter id card आसानी से डाउनलोड हो जाता है दोस्तों, और बाकी ये आपके होम एड्रेस पे भी पहुंचा दिया जाता है। इस तरह से आप यदि 18 साल उम्र पूर्ण कर चुके हो तो नए वोटर आईडी के लिए आसानी से रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही तरीके से आप ये रजिस्ट्रेशन कर सकते हो दोस्तों। ऑफलाइन के लिए मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से डाउनलोड करके आप अपने बीएलओ के द्वारा voter id card बनवा सकते हो। इसी तरह से दोस्तों सर्विस में जाके ई epic डाउनलोड पे आप क्लिक करके आपका voter id card आसानी से डाउनलोड कर सकता है। उसका कुछ प्रोसेस मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों। इस तरह से आप क्लिक करने के बाद में इस जगह आ जाओगे। उसके बाद में यदि आपका mobile number रजिस्टर्ड है तो आपका epic आसानी से डाउनलोड हो जाएगा। यदि आपका mobile number अपडेट नहीं है तो आपको आपके epic आईडी यानी voter आईडी में करेक्शन करना होगा, और करेक्शन करने पर आपको आपका जो mobile number है link करना होगा। उसके बाद ही आप अपना epic आईडी डाउनलोड कर सकते हो। ये सारा प्रोसेस मैंने आपको ऑनलाइन दिखाया है दोस्तों। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। आईडी आपको यदि कहीं किसी और जगह ट्रांसफ़र करवानी हो तो उसके लिए आपको फॉर्म होगा, उसके थ्रू आप वोटर आईडी को कहीं भी अन्यंत्र डिस्ट्रिक्ट में भी चेंज करवा सकते हो। इसके अलावा साथियों election कमीशन के कुछ महत्वपूर्ण ऐप्स हैं जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। Voterhelpline, Saksham apps, C vigil apps, voter turn out apps. इसमें सी विजिल ऐप्स के माध्यम से आप किसी भी कैंडिडेट के आचार संहिता उल्लंघन की शिकायत करवा सकते हो दोस्तों। इसके लिए आपको ऑडियो, वीडियो और इमेज अपलोड करनी होगी।